सबसे पहले पंजाब और फिर गोवा में ड्रोन यात्रा शुरू हो रही है उतरप्रदेश मद्यप्रदेश और आंतरप्रदेश में भी ड्रोन ने अपनी यात्रा शुरू कर दी है और तमिल नाडू सहित असम राजिस्तान और तेलंगाना में ड्रोन यात्रा शुरू हो चुकी है भारत की खेती के स्वन्ने भविशे की और बढ़ते हुए एक साथ सौ ड्रोन के अभिनव प्रक्षेपड का गवा बनने का यह एक एहतिहासिक शन है अगर नीतियां सही हो तो देश कितनी उची उडान भर सकता है आज का दिवस इसका बड़ा उदारा है कुछ साल पहले तक देश में जब ड्रोन का नाम लिया जाता था तो लगता था कि ये सेना से जुड़ी हुई कोई वबस्ता है ये दुश्मनों से मुकाबला करने के लिए उप्योग में आने वाली चीज़े हैं उसी दाइरे में सोचा जाता था लेकिन आज हम माने सर में किसान ड्रोन सुविधाओं का उद्धारन कर रहे हैं ये 21 सदी की आधुनिक क्रशी व्यवस्ता की दिशा में एक नया अध्याय है मुझे विश्वास हैं ये शुरुवात न केवल ड्रोन सेक्टर के विकास में मील का पत्थर साविध होगी बलकि इसमें संभावनाओं का एक अनंत आकास भी खुलेगा मुझे भी बताया गया है कि गरूर एरोस्पेस ने अगले दो वर्षों में एक लाख मेड इन इंडिया ड्रोन बनाने का लक्ष रखा है इससे अनेकों युवाओं को नए रोजगार और नए अवसर मिलेंगे मैं इसके लिए गरूर एरोस्पेस की टीम को सारे नवजवान साथियों को बधाई देता हूँ साथियों देश के लिए ये समय आज़ादी के अमृतकाल का समय है ये युवा भारत का समय है और भारत के युवाओं का समय है पिछले कुछ वर्षों में देश में जो रिफॉर्म्स हुए हैं युवाओं और प्राइवेट सेक्टर उसे एक नई ताकत दी है ड्रोन को लेकर भी भारत ने आशंग काओं में समय नहीं गवाया हमने युवाओं टैलेंट पर भरोसा किया और नई सोच के साथ आगे बड़े इस बार के बजेट में हुई गोश्णाओं से लेकर अन्यन नितिगत फैंसलों में देश ने खूल कर टेक्नोलोजी और इनोवेशन को प्रांश्मिक्ता दी है इसके परणाम आज हमारे सामने हैं वर्तमान में ही हम देख रहे हैं कि ड्रोन का कितना विविद इस्तेमाल होने लगा है अभी बिटिंग रिटिट के दवरान एक हजार ड्रोन का शांदार प्रदर्शन पूरे देश ने देखा आज स्वामित्व योजना के तहट गाओं में ड्रोन के जरिये जमीन का घरों का हिसाब किताब तैयार हो रहा है ड्रोन के जरिये दवाओं के सप्लाई हो रही है मुश्किल इलाकों में वेक्सिन पहुंत रही है कई जगह खेतों में दवाओं का छिड़काव भी ड्रोन से शुरू हो गया है किसान ड्रोन अब इस दिशा में एक न्यू एज रिवालूशन की शुरुवात है उधार के तौर पर आने वाले समय में हाई केपिसिटी ड्रोन की मदद से किसान अपने खेतों से ताजी सब्जियां फल फूल बाजार भेज सकते हैं मचली पालन से जुड़े लोग ताला नदी अस समंदर से सीधे ताजी मचलियां बाजार भेज सकते हैं कम समय में मिनिमल ड्रेमेज के साथ मच्छवारों का किसानों का सामान बाजार पहुचेगा तो उनकी मेरे किसान भाईयों की मेरे मच्छवारे भाई बेहनों की उनकी आई भी बढ़ेगी ऐसी अनेक संभावनाएं हमारे सामने दस्तक दे रही हैं मुझे खुशी है कि देश में कई और कमपनियां इस दिशा में तेजी से आगे बढ़ रही हैं भारत में ड्रोन स्टार्ट अप का एक नया इकोसिस्टिम तैयार हो रहा है अभी देश में दोसों से जादा ड्रोन स्टार्ट अप काम कर रहे हैं बहुत जल्द ही इनकी संख्या हजारों में पहुँच जाएगी इससे रोजगार के भी लाखों नए अवसर खुलेंगे मुझे विश्वास है आने वाले समय में भारत का ये बढ़ता सामर्थ पूरी दुनिया को ड्रोन के ख्षेत्र में नया नेत्रुत देगा इसी विश्वास के साब आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद मेरी बहुत बहुत शुब कामनाए हैं नवजमानों के साहस को मेरी शुब कामनाए हैं आज जो स्टार्ट अप की दुनिया खड़ी हुई हैं यह जो नवजमान साहस कर रहे हैं रिस्क ले रहे हैं उसको मैं बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ और भारत सरकार नीतियों के द्वारा लगातार आपके साथ रहे करके कंदे से कंदा मिला करके आपको आगे बढ़ने में कोई रुकावट नहीं आने देगा मैं बहुत बहुत शुब कामनाए देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद झाल